हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ICICI prudential large and mid cap fund direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आगे आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें ICICI prudential large and mid cap fund direct plan growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ICICI prudential large and mid cap fund direct plan growth के अंदर। तो इसके अंदर दो इक्विटी आपको नजर आएगा, सबसे पहले एक लार्ज और दूसरा mid-cap, यानी कि दोनों का कॉम्बिनेशन आपको एक ही म्यूचुअल फंड के अंदर देखने को मिलेगा। इसकी बात करें तो ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि large and mid cap cap के अंदर आता है और यह काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया वो दिया अड़तालीस पॉइंट दो आठ परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न की अगर बात करते हैं, तीन साल में सत्ताईस पॉइंट सात दो परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न की अगर बात करते हैं तो पाँच साल में चौबीस पॉइंट नौ पाँच परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है अठारह पॉइंट जीरो आठ परसेंट का। ध्यान रहे अभी जो भी मैंने आपके साथ रिटर्न डिस्कस किया एक साल का, तीन साल का, पाँच साल का, यह इनका वन टाइम का लम, लमसम का रिटर्न है। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिलेगा मैं ये चीज़ इसी वीडियो के साथ अंदर आपके साथ कवर करूंगा। अब हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक हज़ार पचपन रुपया अट्ठाईस पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये एक five star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये का लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है चौदह हज़ार चार सौ पचासी करोड़ का। अब हम लोग रिटर्न कैलकुलेटर के ऊपर बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना एक रेफरल लिंक दिया है, जिससे अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं तो कुछ आपको यहाँ पे रिवार्ड्स देखने को मिलता मिलेगा और आपको जो है यदि मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो कोई भी अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का चार्ज नहीं देना पड़ेगा। तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता है साठ हज़ार, आपको मिलता है तिहत्तर हज़ार सात सौ पंद्रह रुपया, यानी कि एस I P के थ्रू एक साल में अप्रोक्स आपको तेईस परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल में बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता दो लाख तिरासी हज़ार उन्नीस रुपया, यानी कि एस I P के थ्रू तीन साल में करीब आपको संतावन परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। और बात करते हैं पाँच साल में, तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता है तीन लाख, आपको मिलता छः लाख बयालीस हज़ार चार सौ चालीस रुपया, यानी कि अप्रोक्स पाँच साल में आपको करीब एक सौ चौदह परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिलता। अब बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड में एक बार में एक लाख रुपया जमा किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख आठ हज़ार तीन सौ बयालीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख चार हज़ार पाँच सौ छियासठ रुपया होता। होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 117 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं तो पहला नाम आता है ICICI bank limited financial क्षेत्र, HDFC bank limited financial, Maruti Suzuki India limited automobile, C B S B I cards and payments service limited financial, NTPC limited energy, Hindustan petroleum corporation limited energy, Alkem laboratories limited health care, Bharat forge limited automobile, Infosys limited technology, Gujarat gas limited energy के क्षेत्र में है। अगर हम लोग इसकी होल्डिंग एनालिसिस को देखें तो इक्विटी पे है बिरानवे पॉइंट नौ, कैश पे है छः पॉइंट एक और डेप्ट पे है जीरो पॉइंट नौ परसेंट। अब इस इक्विटी को अगर सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे है तेईस पॉइंट चार, अदर्स पे अठारह पॉइंट पाँच, एनर्जी पे बारह पॉइंट आठ, ऑटोमोबाइल ग्यारह पॉइंट तीन, हेल्थ केयर आठ पॉइंट नौ, कंस्ट्रक्शन आठ पॉइंट दो, सर्विस छः पॉइंट छः, टेक्नोलॉजी पाँच पॉइंट तीन और कंज्यूमर स्टेप्स पे है पाँच पॉइंट एक परसेंट। इसके एडवांस रेशियो की अगर बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो तेईस पॉइंट पाँच दो और पीबी रेशियो तीन पॉइंट सात जीरो। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप एस I P के थ्रू अपना INVESTMENT करना चाहते हैं तो आप एक सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें ICICI prudential large and mid cap fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं ICICI prudential large and mid cap fund का जो फंड रिटर्न है एक साल में अड़तालीस पॉइंट तीन, तीन साल में सत्ताईस पॉइंट सात, पाँच साल में चौबीस पॉइंट नौ और एनुअल है अठारह पॉइंट एक का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न आता है यानी कि equity large cap and large and mid cap mutual fund का जो एवरेज रिटर्न आता है एक साल में छियालीस पॉइंट दो, तीन साल में इक्कीस पॉइंट नौ, पाँच साल में बाईस पॉइंट तीन और यहाँ पे देखेंगे कि ये जो म्यूचुअल फंड है ये अपना कैटेगरी एवरेज को बीट करके आपको ज़्यादा रिटर्न दिया है, एक साल में भी, तीन साल में भी, पाँच साल में भी। अगर आप एक large and mid cap mutual fund ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना INVESTMENT कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो फिर आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अगर इसकी एक्सपेंस रेशियो को देखें तो इनका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट आठ तीन परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. इसके टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर आपका एक लाख प्लस का रिटर्न बनता है तब फिर आपको दस परसेंट का यहाँ पे टैक्स देना होगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी fund house and investment objects को। तो ICICI prudential mutual fund total assist पे इंडिया पे आज के डेट में नंबर तीन पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सात लाख इक्यासी हजार तीन सौ चौरानवे करोड़ का। बात करते हैं ICICI prudential large and mid cap fund direct plan growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है icici prudential mutual fund की तरफ से। एस नरेंद्र प्रकाश गौरव गोयल अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सात लाख इक्यासी हजार तीन सौ चौरानवे करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी है एक हजार पचपन रुपया अट्ठाईस पैसा। बात करते हैं ICICI prudential large and mid cap fund direct plan growth. ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करते हैं तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty large mid cap 250 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया ICICI prudential large and mid cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।